Hello and welcome friends, C language सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो C language की है इस प्रोग्राम को ध्यान से देखिए इसमें मैंने pointer variable का यूज़ किया ये वो pointer variable FDR के नाम से इसको मैंने दिया है और इसके जो value है देखिए ये variable 1 की जो value है और यहाँ पर pointer की जो pointer में तो अभी फिलाल देखिए यहाँ पर कुछ भी store नहीं है तो यहाँ पर क्या की की दोनों को exchange कराया है और फिर इसको अगर हम save करते हैं तो यहाँ पर देखिए जैसे run कराने कोशिश करूँगा तो यहाँ से इसको save कर लेते हैं पहले तो यहाँ से मैं लिख देता हूँ pointer pointer के ही नाम से इसको save करता हूँ और .c लगाना जरूरी c language के file के extension होती है तो बस यह अगर कोई error नहीं है इसमें तो यह program successfully compiled भी हो जाना चाहिए successfully compiled भी हो गया और यहाँ पर यह print भी हो गया तो यह देख सकते हैं यहाँ पर 20 आ रहा है ठीक है अब 20 assign हुआ था variable 1 में लेकिन इसको भेज दिया गया किसमें pointer variable में तो यह pointer variable है ठीक है